हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं Saurabh Dubey Magnet Brains Hindi medium पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे। और हमने prashnavali 6.1 कंप्लीट किया था, उसके साथ साथ हमने ये देखा था समरूप त्रिभुज क्या होते हैं, समरूप त्रिभुज समरूप त्रिभुजों की पहचान कैसे करते हैं और उनके लिखने का तरीका क्या होना चाहिए। तो आज हम करने वाले हैं प्रमेय 6.1, प्रमेय 6.2। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रमेय 6.1 है, मतलब दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन 6.1 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रमेय है, आपको भी पता ही होगा, है ना। और इसके साथ दोस्त हम करने वाले हैं एनसीईआरटी उदाहरण, उदाहरण संख्या एक से लेकर उदाहरण संख्या तीन तक। स्टार्ट करने से पहले एक छोटी और जरूरी बात आपके लिए, जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां हिंदी मीडियम विद्यार्थियों को मिलती हैं छठी क्लास से लेकर बारहवीं क्लास तक की सारी क्लासेज, और वहीं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को मिलती हैं केजी टू ट्वेल्थ सारी क्लासेज, वो भी दोस्त बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इन क्लासेस को देखने के लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह नहीं लेना होता है। ये सारी क्लासेज यूट्यूब पर अवेलेबल हैं, इनके लिए आपको कोई पेमेंट नहीं करना है। करना है तो बस एक काम आपको करनी पड़ेगी, बढ़िया मेहनत, ज़बरदस्त पढ़ाई। इसके साथ ही बेहतरीन तैयारी करने के लिए आपके लिए अवेलेबल कराया गया है ई नोट्स और ई बुक्स, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसको ग्रैब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं प्रमेय संख्या 6.1। पहले तो इसका नाम जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। इसका नाम है दोस्त आधारभूत समानुपातिका प्रमेय, या हम इसको इंग्लिश में बोलते हैं बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। शॉर्टकट में इसका एक और नाम है BPT theorem, BPT BPT theorem, और एक और नाम है थेल्स थ्योरम। बहुत सारे नाम है, है ना। आपको क्या क्या नाम याद रखना है? एक तो आधारभूत समानुपातिका प्रमेय और थेल्स थ्योरम। इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन आ रखे हैं, मतलब बस एक नाम पे मत जाना, दोनों नाम से क्वेश्चन आएंगे, काम एक ही करना है जो आपको अभी सिखाया जाएगा। क्या कहती है ये प्रमेय? पहले तो ये स्टेटमेंट आपको याद होना चाहिए, है ना, जैसा लिखा हुआ है वैसे ही। क्या है, यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो ये अन्य दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करती है। कहने का मतलब क्या है, आइए समझते हैं इसको। आइए दोस्त इसको समझते हैं पहले ढंग से। तो ठीक है, पहले समझते हैं कि स्टेटमेंट क्या बोला। पढ़ तो लिया, याद तो कर लेंगे, समझना सबसे ज्यादा जरूरी है। इसको समझते हैं कि कहना क्या चाह रहा है आखिर, ये कहना क्या चाहता है। तो एक त्रिभुज की बात हुई थी, तो हमने एक त्रिभुज बना दिया, ये रहा एक त्रिभुज, इसी की बात हो रही थी, ठीक है। इस त्रिभुज को दोस्त साइड में कर लेते हैं सबसे पहले, क्योंकि ये लंबा क्वेश्चन जाएगा, प्रमेय सिद्ध करना है तो हमें जगह की जरूरत पड़ने वाली है, है ना। बोल रहा है कि इस त्रिभुज के ऊपर इसमें कितनी साइड्स हैं? तीन साइड हैं, तीन भुजाएं हैं, ए बी, बी सी और सी ए। बोल रहा किसी दो भुजाओं पे बिंदु इस प्रकार से ले लेना है कि ये बी सी के समांतर जाएं, बी सी के समांतर जाएं। तो बी सी के समांतर एक लाइन खींचेंगे, खींच दिया एक लाइन बी सी के समांतर, ठीक है, जो, जो अन्य दो भुजाओं को डी और ई पर प्रतिच्छेद करता है, डी और ई पर काटता है। मतलब आपको दिया क्या है कि ये जो डी ई है वो समांतर किसके है, बी सी के। अगर ऐसा हुआ तो इन भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर होगा, मतलब ए डी बटे डी बी बराबर किसके होगा, ए ई बटे ई सी के। समझ में आ गया? फिर से समझेंगे एक बार। अगर एक भुजा के समांतर कोई दूसरी भुजा त्रिभुज की अन्य दो भुजाओं को काट रही है दो बिंदुओं पर डी और ई पर, तो इन भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर होगा, मतलब ए डी बटे डी बी बराबर होगा ए ई बटे ई सी के। आपको यही सिद्ध करना है। सबसे पहले लिखेंगे दिया क्या है। सबसे पहले बात करेंगे दिया है, क्या दिया है भाई? दिया है आपको पहले से ही कि त्रिभुज ए बी सी में क्या, ए बी सी में क्या, जो डी ई है वो समांतर है बी सी के, डी ई समांतर है बी सी के, ये आपको पहले से ही पता है, ठीक है, क्लियर है बात, ठीक है। इसके बाद दिया है के बाद हम क्या करेंगे, सिद्ध क्या करना है ये लिखेंगे। सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है दोस्त, एक बार सभी दोस्त बताएंगे सिद्ध क्या करना है। सिद्ध हमें ये करना है कि इसका बटे इतना, इतना बटे इतना आपस में बराबर होगा, मतलब एडी बटे डीबी, एडी बटे डीबी बराबर होगा किसके, एई बटे एई बटे क्या, ईसी के। ये आपको सिद्ध करना है, ये तो आपको सिद्ध करना है। इसमें कुछ रचनाएं भी होंगी, तो क्या-क्या कंस्ट्रक्शन करेंगे, क्या-क्या रचना करेंगे, एक बार देखेंगे ध्यान से। रचना हम इसमें ये करने वाले हैं कि सबसे पहले हम मिला देंगे बीई को, बीई को मिला दिया और सीडी को, बीई और सीडी को, क्लियर है, इन दोनों को मिला दिया। और क्या रचना करेंगे, यहां से डी से परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, लंब एक खींचेंगे, एक दोस्त हम इस पे लंब खींचेंगे, क्या, ये वाला लंब, इसको मान लिया डी एम, और ऐसे ही ई से इस वाली भुजा पे ए डी पर एक लंब खींचेंगे, कौन सा, एन।
बस ये रचनाएं करनी है, ये रचनाएं आपको याद होनी चाहिए। क्लियर है बात? यहां तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ध्यान देना, यहाँ पे हम चार त्रिभुज लेने वाले हैं, कैसे कैसे लेना है, क्या क्या प्रूव करना है, सब कुछ सीखेंगे। अभी याद भी हो जाएगा, समझ में भी आ जाएगा। याद होने का मतलब आपको स्टेप्स पता होने चाहिए ना, किसके बाद क्या लिखना है। याद होने का मतलब ये नहीं कि इसको रट लो, <laughs> ये नहीं है, है ना। मतलब बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ध्यान से देखो। यहाँ पे <clears throat> सबसे पहले लिखेंगे रचना क्या किया हमने, डीसी तथा बीई को मिलाया, डीसी तथा बीई को मिलाया, मिला दिया इनको, कोई दिक्कत वाली बात मिलाने में नहीं। और परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, DM perpendicular to AE, DM perpendicular to AE and और EN perpendicular to AD खींचा, EN perpendicular to AD खींचा। इतना काम कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इसकी उपपत्ति देखते हैं, कैसे सिद्ध करेंगे। सबसे पहले हम त्रिभुज लेंगे। यहां ध्यान दो किसको किसको सिद्ध करना है। आपके पास एडी और डीबी आना चाहिए, आपके पास एई और ईसी आना चाहिए। मतलब आपको इन भुजाओं पर ज्यादा ध्यान देना है, इस वाली भुजा पे, इस वाली भुजा पे, इस वाली भुजा पे और इस वाली भुजा पे। ठीक है, क्लियर है बात। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें एडी और डीबी कैसे मिलेगा। एडी और डीबी कैसे मिलेगा, ध्यान से सुनना, बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे। हम लेंगे त्रिभुज ADE और ADE मतलब ये ऊपर आपको दिख रहा होगा साफ साफ, ADE ले लिया, और एक लेंगे दोस्त DBE या DEB बोल सकते हैं, DEB दिख रहा है, DEB मेरी पेन जैसे चल रही है, DEB में त्रिभुज DEB में यही दोनों त्रिभुज क्यों लिया? पहली बात तो ये क्योंकि इन दोनों ही त्रिभुज में ये भुजाएं आ रही हैं जो हमें जरूरत है। बात कर रहे हैं हम AD और DB की। ADE में AD भुजा आ रही है, DBE में DB भुजा आ रही है, इसीलिए इन्हीं दोनों को लिया। ये तो आपके माइंड में फिक्स होना चाहिए कि कौन कौन सा त्रिभुज लेना है। क्लियर है बात? ठीक है, इसकी बात करेंगे थोड़ी देर में, पहले हम इसकी बात कर रहे हैं, AD और DB की बात कर रहे हैं। अब इन दोनों त्रिभुजों का आपको क्षेत्रफल लेना है, एरिया लेना है। त्रिभुज ADE का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज डीईबी का क्षेत्रफल। फॉर्मूला पता है क्या क्षेत्रफल का त्रिभुज का क्या होता है? जिसको नहीं पता क्या करेगा, अपनी पिटाई खुद ही कर लो, है ना, क्योंकि ये पता होना चाहिए। होता है half into base into height, एक बट्टे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। हर एक स्टूडेंट को पता होना चाहिए, है ना, सबको पता होना चाहिए। एक बट्टे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई, यहां पे लिख दूं क्या, एक बट्टे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई, सबको पता है ना। ये ये होता है अपना त्रिभुज का एरिया, क्षेत्रफल। तो एक बट्टे दो लिख दिया गुणे आधार को ढूंढते हैं, आधार किसको लेना है। एक बात ध्यान से देखना, यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, ध्यान से समझेंगे, अभी मैं मिटा भी दूंगा ये कॉन्सेप्ट, तो अभी समझ लेना है। कोई भी त्रिभुज है, अगर आपने जिसको आधार लिया, मान लो आपने ए बी को आधार लिया, मान लो आपने ए बी को आधार लिया, तो ऊंचाई क्या बनेगी, जो ए बी के ऊपर लंब आ रहा होगा वही, ए बी के ऊपर लंब क्या आएगा, ऐसे ही आएगा, मतलब ये ऊंचाई बनेगी। आपने अगर बी सी को आधार लिया दोस्त, मान लो ये बी सी है, इसको आधार लिया तो लंब क्या बनेगा, जो इसके ऊपर लंब आ रहा होगा वो वाला लंब। तो कहने का मतलब अगर मैंने यहां पर एडी को, एडी दिख रहा है आपको, एडी को हाईलाइट कर दूं, ये वाला है एडी। अगर मैंने इस एडी को आधार लिया तो जल्दी से बताएंगे लंब क्या होगा। अगर इस एडी को आधार लिया तो जल्दी से बताएंगे ऊंचाई या लंब क्या होगा। तो एडी के ऊपर लंब क्या आ रहा है, ई एन, ई एन। आ रही बात समझ में, आ रही है बात समझ में? तो यहां पर लेंगे एक बट्टे दो, आधार की जगह हम ले रहे हैं एडी को, तो ऊंचाई इसके ऊपर आ रहा है ई एन। ये तो बात हो गई क्षेत्रफल की, एडीई का क्षेत्रफल। ऐसे ही हम लिखेंगे बीडीई, जो नीचे डीईबी दिख रहा है, डीईबी को मैं रंगीन कर देता हूं थोड़ा सा, जिससे आपको अलग से दिख जाए वो। इसको हरा हरा बना देते हैं पूरा। ये रहा आपके पास, ये इसकी बात कर रहा हूं, अब दिख गया, दिख गया ये वाला। इसकी बात हो रही है डीईबी की। अब दिक्कत ये है दोस्त कि इसमें आधार किसको लेना है। तीन भुजाएं हैं अपने पास, एक तो डीबी हो गया, एक बीई हो गया और एक डीई हो गया। आधार किसको लेंगे, जिसकी हमें जरूरत है। जरूरत है डीबी की, जरूरत है डीबी की, तो आधार की जगह ले लिया डीबी। आधार की जगह ले लिया क्या, डीबी। ये ले लिया आधार। ये जो डीबी आपको दिख रहा है, क्योंकि इसकी जरूरत है ना, इतना बटे इतना प्रूव करना है हमें, तो डीबी को आधार ले लिया।
बात यह है लंब क्या होगा, डीबी के ऊपर लंब क्या आ रहा है, कुछ दिख रहा है सर? नहीं दिख रहा है। यही वाला लंब होगा, यही वाला, क्योंकि डीबी को जब आप आगे की तरफ बढ़ाएंगे तो यही वाला लंब ई एन इसके ऊपर भी आएगा। नहीं आया समझ में? अभी समझाता हूं। अगर कोई ऐसा वाला कोण में आपको साफ साफ दिख जाता है कि सर ये लंब हो गया, ऐसे वाले में तो दिख जाता है। एक इस प्रकार का त्रिभुज होता है, दूसरा वाला त्रिभुज जो समकोण होता है 90 अंश का होता है, राइट एंगल triangle होता है, यहां पर यही लंब बन जाता है क्योंकि इस आधार के ऊपर 90 अंश यही बना रहा है। एक जो अधिक कोण त्रिभुज होता है, यहां पर आपको हवा नहीं लग पाती दोस्त, ये रहा अधिक कोण त्रिभुज। अब अगर मैंने इसको आधार बोल दिया तो इसके ऊपर लंब कहां से आएगा? अरे यहीं से तो आएगा, ऐसे ऐसे करके। फिर हमें इसको बढ़ाना पड़ता है। यही काम यहां पर हुआ है। अब इस हरे वाले डीबी के ऊपर लंब कहां पे आएगा, तो इसको बढ़ा दिया, लंब यही है। लंब को भी हरा कर दूं, ये देखो, ये जो आपको ई एन दिख रहा है ना, ये जो आपको दोस्त ई एन दिख रहा है ये वाला, यही इसके ऊपर लंब होगा जब हम डीबी को बढ़ाएंगे। अब I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो बीडीई का क्षेत्रफल लेने के लिए, इस हरे वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए मैंने इसको आधार बोल दिया और इसी के ऊपर जो ये आ रहा है ई एन, इसको हमने लंब का नाम दे दिया। तो यहां पर आ जाएगा ई एन। ई एन से ई एन को उड़ा दिया, एक बटे दो से एक बटे दो को उड़ा दिया। इसकी फोटो लेना हो तो ले लो, ये बहुत छोटा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। इसको हटा रहा हूं मैं क्योंकि हटा दो इसको। आ रही बातें समझ में? ये अगर समझ में आ गया तो खत्म है ये, फिर तो आपको सब कुछ समझ में आ चुका है, फिर तो दोस्त आपको सब कुछ समझ में आ चुका है। आ रही बात समझ में, कोई दिक्कत यहां तक? तो जो बचा उसको समीकरण एक बनाएंगे दोस्त। कैसे? त्रिभुज एडीई का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज बीडीई या डीईबी का क्षेत्रफल बराबर एडी बटे डीबी, समीकरण संख्या एक। जो काम इसके साथ इधर की तरफ किया है हमने, वही काम अब उधर होगा। मतलब अभी हमने एडी बटे डीबी पे फोकस किया था, अब हम फोकस करेंगे एई बटे ईसी पर। तो हम फिर से दो त्रिभुज लेंगे, कौन कौन सा त्रिभुज? पहला त्रिभुज तो यही रहता है, पहला यही रहता है। तो त्रिभुज एडीई और त्रिभुज, इधर वाला त्रिभुज कौन सा हो जाएगा, उसको येलो कलर से मैं कर, कर दे रहा हूं। ये जो दिख रहा है आपको, इस त्रिभुज को हम ले रहे हैं, दिख गया डीईसी, क्या डीईसी में इन दोनों त्रिभुजों की बात होगी। अब कौन कौन सा, तो एक तो ऊपर वाला वही वाला, लेकिन यहां पर आधार बदल देंगे। हमें जब एडी चाहिए था तो हमने एडी को आधार बनाया था, अब हमें क्या चाहिए, एडी का तो काम हो चुका, डीबी का भी काम हो चुका, अब काम करना है इसका, तो हम एई को आधार बनाएंगे, एई को आधार बनाएंगे। एई आपको दिख रहा है क्या, ये वाला, ये वाला है एई, जो ये आपको दिख रहा है, ये रहा एई, दिख गया एई, दिख गया एई। इसके ऊपर लंब क्या आ रहा है, डीएम, डीएम। तो इसका फॉर्मूला पहले तो यही लिखेंगे, त्रिभुज एडीई का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज, इसका नाम क्या है, डीईसी का क्षेत्रफल बराबर half into base into height, half गुणे एक बटे दो गुणे आधार, आधार ले लिया एई को, गुणे ऊंचाई, ऊंचाई ले लिया जो इसके ऊपर लंब आ रहा है, मतलब डीएम को, डीएम को, डीएम को बटे नीचे क्या आ जाएगा, एक बटे दो गुणे। अब देखो डीईसी में, डीईसी में हमने आधार किसको लिया, ईसी को, और लंब वही वाला पहुंच जाएगा डीएम। मतलब याद रखना एक तरह से कि जो लंब यहां आएगा वही लंब यहां भी आएगा। यहां पर जैसे इस वाले में ई एन आ रहा था दोनों के ऊपर, तो इधर वाले में क्या आ जाएगा, डीएम आ जाएगा, डीएम आ जाएगा। तो आधार हमने ले लिया ईसी को और लंब आ गया अपने पास डीएम, डीएम से डीएम को उड़ा दिया, हाफ से हाफ को उड़ा दिया। यहां से भी एक समीकरण का समीकरण बनाएंगे दोस्त, यहां से भी क्या, यही लिखो, त्रिभुज एडीई का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज डीईसी का क्षेत्रफल बराबर, यहां पे बच गया एई बटे ईसी, एई बटे ईसी, समीकरण संख्या दो। एक और दो को देखना अच्छे लग रहे हैं क्या? अच्छे तो लगेंगे ही, क्या इनसे आपका काम बन जाएगा? सर ये वाली साइड बराबर है, अगर ये वाली साइड बराबर हो जाए तो अपना काम बन जाएगा। मतलब एडी बटे डीबी अगर बराबर हो जाए एई बटे ईसी के, काम बन जाएगा। ये कब पॉसिबल है? जब इधर वाली पक्ष मतलब ये वाली साइड इसके और इसके बराबर कर दो। मतलब कहने का क्या है कि आपको जो ये दिख रहा है ना लिखा हुआ, ये अगर इसको आपने प्रूव कर दिया इसके बराबर जब ये दोनों आपस में बराबर होंगे तो ये दोनों भी आपस में बराबर होंगे, सिद्ध हो चुका, काम खत्म। लेकिन दिक्कत ये है ना कि इसको और इसको आपस में बराबर कैसे करोगे। आइए देखते हैं, करेंगे तो है ही। ऊपर वाला तो सर पहले से ही चकाचक है, ऊपर वाला पहले से ही फिट है, बिल्कुल बराबर है, A D E A D E, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नीचे वाले का जुगाड़ लगाना पड़ेगा। यहां पर डी ई बी है और यहां पर डी ई सी है, तो हम लिखेंगे दोस्त, हमें अगर ये मिल जाए कि नीचे वाला भी आपस में बराबर होगा, काम बन जाएगा। तो हम लिखेंगे कि त्रिभुज, क्या लिखेंगे, त्रिभुज डीईसी का क्षेत्रफल बराबर त्रिभुज डीईबी का क्षेत्रफल। सर ऐसे कैसे लिख दिया, अपनी मर्जी से, अपनी मर्जी से लिख दिया। ऐसा क्यों हुआ? इसको समीकरण तीन बनाएंगे, इसको समीकरण संख्या तीन बनाएंगे। ऐसा क्यों लिखा ये भी यहां पर लिखना पड़ेगा आपको। देखो पहले समझ लेते हैं फिर लिख लेंगे कि ये नीचे वाले क्षेत्रफल, ऊपर वाला तो पहले से बराबर है, जो यहाँ पे लिखा है वही यहाँ पर लिखा है। नीचे वाले को मैंने जबरदस्ती अभी लिख दिया बराबर है, इन नीचे वालों को मैंने लिख दिया बराबर है, मेरी मर्जी है ना, नहीं मर्जी यहाँ नहीं चलती, मैथ्स है, कुछ नियम कानून चलते हैं यहाँ पे। क्यों लिख दिया, कैसे लिख दिया, ये नाइन्थ क्लास में आप पढ़े हैं, पढ़े हैं कि नहीं पता नहीं, सिलेबस में रहा होगा कि नहीं रहा होगा, लेकिन नहीं भी पढ़े हैं तो अभी सीखेंगे। क्या सीखना है, अगर दो समांतर लाइन है, इन दोनों के बीच में कोई आकृति बना रहे हो आप, जैसे मैंने एक त्रिभुज बना दिया ये, और एक त्रिभुज और बना दिया ये, दोनों का आधार समान दिख रहा है आपको और दोनों इस समांतर आकृति के बीच में है। जब भी ऐसा होगा तो इन दोनों का क्षेत्रफल बराबर होगा। और ऐसा नहीं कि बस त्रिभुज, त्रिभुज हो, चतुर्भुज हो, सबका क्षेत्रफल आपस में क्या होगा, बराबर होगा। कब? जब इनके आधार बराबर होंगे और ये दो समांतर रेखाओं के बीच में होंगे। यहां भी ऐसा ही कुछ हो रहा है, आओ दिखाता हूं, आओ दिखाता हूं कैसे, है ना। एक तो हरा वाला दिख रहा है, ये ये हरा भरा दिख रहा है ना, एक तो आपको ये डीईबी दिख रहा है जो अभी मैंने मोटा मोटा बना दिया, जो आपको देखना है। एक और बनाता हूं, एक को कैसा बना दूं, है नहीं वो नहीं बन पाएगा जो आप बोल रहे हो, वो एक को इससे बना देते हैं। यहाँ देखो, इससे भी नहीं, जो कलर यूज कर लिया हूं वो यूज करूंगा तो आपको, चलो पीला से बना देते हैं, बिल्कुल सही बोल रहे थे आप। दोनों त्रिभुजों को ध्यान से देखना, यही वाला नियम लग रहा होगा। एक त्रिभुज ये और एक त्रिभुज दोस्त ये वाला, जो हमने लिया है यहाँ पे, एक डीईसी को देखना है और एक डीईबी को देखना है। ये जो येलो कलर से मैं कर रहा हूं ये आपका क्या है, ये आपका डीईसी है, और जो मैंने अभी ग्रीन कलर से किया ये आपका क्या है दोस्त, ये आपका डीईबी है। दोनों दिख गया। क्या ये दोनों समान, मतलब समांतर रेखाओं के बीच में है? हाँ सर, क्योंकि डीई और बीसी समांतर रेखाएं हैं, डीई और बीसी समांतर रेखाएं हैं, ये दोनों उसके बीच में हैं। क्या इनका बेस मतलब कि आधार बराबर है? हाँ सर, दोनों के पास डीई आधार है। बस हो गया काम, मतलब कि ये दोनों का क्षेत्रफल क्या होगा, बराबर होगा। समझ में आया आप? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आओ ये बात लिख लेते हैं स्वर्ण अक्षरों में, है ना। तो लिखेंगे दोस्त यहां पर, तो ऐसा क्यों लिखा उसका रीजन हम कोष्ठक में लिखेंगे कि समान आधार, समान आधार डीई तथा समांतर रेखाओं डीई तथा बीसी के मध्य, डीई तथा बीसी पर स्थित त्रिभुज। तो इसीलिए इनको हमने, इनका एरिया हमने क्या कर दिया, बराबर कर दिया, क्योंकि ऐसा हो रहा है और ऐसा जब भी होता है, ये प्रमेय है, नाइन्थ क्लास में आपको पढ़ाई गई होगी या नहीं भी पढ़ाई गई होगी, पहले ये सिलेबस में हुआ करता था ये वाला चैप्टर, इसको उड़ा दिया है ना, लेकिन देखो ये दसवीं क्लास में यूज हो रहा है। आ रही बात समझ में, समझ गए होगे ना कि दो समांतर रेखाएं हैं सर और आधार बराबर है, त्रिभुज का क्षेत्रफल समान होगा, बस बात खत्म। अब आप एक, दो और तीन को ध्यान से देखो तो इधर वाली साइड इधर वाली साइड के बराबर दिख रही है या नहीं? सर ऊपर वाला तो पहले से ही बराबर लिखा हुआ है और नीचे वाले भी आपस में बराबर हैं। कैसे पता चला? समीकरण संख्या तीन से। तो हम लिखेंगे समीकरण एक, दो, दो ऐसा वाला लिखा है ना, तथा तीन से जब दोस्त ये वाला इसके बराबर है तो ये वाला इसके बराबर हो जाएगा। तो क्या लिख देंगे, एडी बटे डीबी बराबर एई बटे ईसी। अब बोलो, लिख दूं यहां पे क्या लिखते हैं, इति सिद्धम।
इंग्लिश में हेंस प्रूव्ड। समझ में आ गया? समझ में तो पक्का आ गया, लेकिन सर बहुत सारी चीजें हैं, एग्जाम में कैसे करेंगे, ये तो चार नंबर का आता है, एग्जाम में कर लोगे, है ना। पहले तो लिखने की प्रैक्टिस करनी है चार से पांच बार, है ना। दूसरी बात क्या क्या अपने माइंड में याद रखना है, याद ये रखना है कि त्रिभुज कौन कौन सा लेना है, दो बार ऊपर वाला, एक बार ये हरा वाला, एक बार ये पीला वाला, याद रहेगा ये। लंब बनाना है ये भी याद रखना है, और इन दोनों रेखाओं को मिलाना है ये भी याद रखना है आपको। ऊपर वाला दो बार लेना है, जब एक बार लेंगे तो मतलब एडी आधार होगा आपका और यहाँ पर डीबी आधार होगा नीचे वाले में। जब दोबारा लेंगे तो एई यहाँ पर आधार बनेगा और नीचे आधार ईसी बनेगा। जब ये आधार बनेगा तो ये लंब होगा, जब ये आधार बनेगा तो ये लंब होगा। बस बाकी आप बराबर कर लेंगे। त्रिभुजों का क्षेत्रफल बराबर करना नहीं भूलना है। तीन से चार बार प्रैक्टिस करेंगे दोस्त, बहुत ही आसान हो जाएगा। मेनली आपको इस लाइन, मतलब ये वाला जहां क्षेत्रफल लिखा है, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, इन दोनों पे पकड़ बनानी है, है ना। बाकी आप काम कर लेंगे। क्लियर है? एक बार बेहतरीन सा स्क्रीनशॉट लेंगे इसका और आगे बढ़ रहे होंगे। ठीक है, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है ये। तो हमने क्या सीखा, एक बार रुको तो, एक बार रुको। हमने देखा कि जब ये रेखाएं दोनों समांतर होंगी तो इनका अनुपात आपस में क्या होगा, बराबर होगा। ये हमने सीख लिया, ये दोस्त हमने सीख लिया है। अब हम बात करेंगे यहां पर, तो यही था अपना अभी जो हम कर रहे थे आधारभूत समानुपातिका प्रमेय, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। इसका नाम बीपीटी भी है, इसका नाम थेल्स थ्योरम भी है। यहां हमने देखा कि जब भी एक त्रिभुज में दो भुजाएं आपस में समांतर है, मतलब एक भुजा के समांतर एक दूसरी भुजा खींची गई है जो अन्य दो भुजाओं को दो बिंदुओं डी तथा ई पर प्रतिच्छेद करती है, तो यहां पर एडी बटे डीबी बराबर एई बटे ईसी होगा। बात क्लियर, याद हो गया? याद रहना चाहिए स्टेटमेंट ये बिल्कुल इसी तरह से, ठीक है। अब इसी का उल्टा देखते हैं। उल्टा में क्या, अभी आपने क्या देखा, अभी आपने देखा कि आपको दिया हुआ है कि डीई है समांतर बीसी के, अगर ऐसा दिया हुआ है तो हमने लिख दिया था कि एडी बटे डीबी बराबर होगा एई बटे ईसी के। ऐसा कब लिखा था? जब ये दोनों समांतर थे। इसी का उल्टा कर दो। अभी आपको दिया है कि एडी बटे डीबी बराबर है एई बटे ईसी के, ये दिया हुआ है आपको, तो आप क्या लिखोगे या क्या प्रूव करोगे? ये दिया हुआ है तो ये प्रूव करना है। अब तक ये दिया हुआ था, हम ये प्रूव कर रहे थे, अब आपको दोस्त ये दिया हुआ है, ये प्रूव करना है। आओ देखते हैं कैसे, आओ इसको भी उड़ाते हैं। तो बात करते हैं हम प्रमेय संख्या 6.2 की। इसका नाम क्या है? आधारभूत समानुपातिका प्रमेय का विलोम।
विलोम की बात करेंगे, है ना। यदि एक रेखा किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करती है तो वह तीसरी भुजा के समांतर होती है। कहने का मतलब क्या है कि ये जो रेखा है ये एक ही अनुपात में विभाजित की है, मतलब AD बटे DB बराबर है दोस्त किसके, AE बटे EC के। किसके बराबर है, AE बटे AC के, EC के। ये आपको दिया हुआ है, ये आपको दिया हुआ है। पिछली बार यही प्रूव कर रहे थे आप, यही सिद्ध कर रहे थे, इस बार दे दिया यही, आपको सिद्ध उल्टा करना है। क्या कि DE समांतर होगा किसके, BC के, ये आपको सिद्ध करना है। बहुत आसान है, पहले वाले से भी ज्यादा आसान है। पहले ये स्टेटमेंट समझ में आ गया सबको, बताऊं कैसे प्रूव करेंगे, आ जाओ आ जाओ, इसको भी खेल जाते हैं। यहां बात करेंगे हम, पहले तो एक त्रिभुज बना देता हूं मैं आपके लिए, एकदम बढ़िया सा त्रिभुज। ये बन गया त्रिभुज, ठीक है। यहां पे बात करेंगे, पहले इसको नामकरण कर दो ABC। अब यहां पर एक लाइन जो है DE, इसको काट रही है, और कैसे काट रही है, दिया है AD बटे DB बराबर होगा AE बटे EC के। ये चीज आपको पहले से ही दे दिया है, ये सिद्ध नहीं करना है, ये पहले सिद्ध करना था, अभी ये दे दिया है और सिद्ध उल्टा करना है। जो पहले दिया था वो अब सिद्ध करना है, है ना। आपको सिद्ध करना है कि ये दोनों भुजाएं समांतर होंगी, DE parallel to BC। तो हम लिखेंगे सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। बस ये दोनों लाइन भी समझ में आनी चाहिए आपको, पता चले पूरी कहानी समझ में आ गई, शुरुआत ही नहीं समझ पाए। DE समांतर BC, ये आपको सिद्ध करना है। इसमें भी रचना होगी, बिल्कुल होगी, तो रचना लिखेंगे। रचना क्या होगी, रचना की बात करेंगे कि रचना क्या होगी। ध्यान देंगे यहां पर भी हम रचना में क्या करेंगे, जैसे वहां पर किया था, यहां पर भी रचना में उतना ज्यादा तो कुछ नहीं करना है, लेकिन हम क्या करेंगे, यहां से डी से एक लाइन पैरेलल खींचेंगे BC के, डी से एक लाइन समांतर खींचेंगे किसके, BC के। सर मजाक कर दिया, सर मजाक कर दिया, पैरेलल लग रहा है कहीं से, लग तो नहीं रहा है, लेकिन ये पैरेलल नहीं है, ये डीई पैरेलल नहीं है, ये आपको सिद्ध करना है। मतलब ये मत मानना कि डीई जो दिख रहा है वो बीसी के पैरेलल है, ये तो सिद्ध करना है, है ना। हमने मान लिया कि ये जो डीएफ है वो पैरेलल है बीसी के, मान लो, मानने में क्या जा रहा है, हमने मान लिया क्या कि डीएफ जो है वो पैरेलल है किसके, बीसी के। तो हमने एक लाइन रचना किया डीएफ पैरेलल बीसी। ये बात क्लियर है? ये तो सिद्ध करना है दोस्त, ये मत मान लेना कहीं कि ये जो डीई है बीसी के पैरेलल है, ये आपको सिद्ध करना है, ये आपको प्रूव करना है। यहाँ लिखा भी होगा कि डीई को बीसी के पैरेलल प्रूव करना है। हमने अपने दिमाग से क्या किया, एक यहाँ से पैरेलल समांतर लाइन बना दिया बीसी के, बाद में दिखा दूंगा कि ये एफ और ई एक ही बिंदु पर होने चाहिए, संपाती होने चाहिए। एफ और ई जब एक ही बिंदु पे होंगे, मतलब ये दोनों रेखाएं एक ही रेखा को निरूपित कर रही होंगी। कहने का मतलब डी एफ पैरेलल बी सी लिखो या डी एफ की जगह डी ई लिख दो, बात एक ही है। इस प्रकार से हमारा सिद्ध हो जाएगा। आओ करके देखते हैं। उपपत्ति कैसे, यहां पर रचना हमने किया है डी एफ पैरेलल टू, पहले लिखेंगे त्रिभुज का नाम लिखेंगे, लिखेंगे दोस्त त्रिभुज ए बी सी में डी एफ समांतर है बी सी के, कैसे, रचना द्वारा, रचना द्वारा, रचना किया है अपने आप थोड़ी ना समांतर है। ये जो डी एफ है वो बी सी के क्या है, समांतर है। अभी प्रमेय एक में क्या पढ़ के आए हो कि अगर किसी त्रिभुज में ये इसके समांतर होगी तो इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना, ये भी पढ़ के आए हो। तो अगर मैं ये बोल रहा हूं कि डीएफ इसके समांतर है तो क्या मैं ये लिख सकता हूं प्रमेय 6.1 द्वारा, क्या मैं ये लिख सकता हूं कि एडी बटे डीबी बराबर ए एफ बटे एफ सी, ए एफ बटे एफ सी। यही बात तो है जो 6.1 में पढ़े थे कि ये वाली इसके पैरेलल है, समांतर है, तो इतना ए डी बटे डी बी बराबर हो जाएगा ए एफ बटे एफ सी के, क्योंकि समांतर है दोनों। ये लिख दिया, कोई डाउट यहां तक, यहां तक डाउट नहीं है तो बस अपना काम हो चुका है, अपना काम हो चुका है दोस्त। आओ देखते हैं कैसे। हमें ये दिया हुआ है, जब दिया हुआ है तो क्या मैं ए डी बटे डी बी की जगह पे इसका मान लिख सकता हूं ए ई, ए डी बटे डी बी की जगह पे क्या लिख सकते हैं, ए ई बटे ई सी। क्यों लिख दिया भाई? क्योंकि ए डी बट्टे डी बी के बराबर है, ए डी बट्टे डी बी के बराबर है क्या? ए ई बट्टे ई सी, तो इसकी जगह पर मैंने लिख दिया ए ई बटे ई सी बराबर ए एफ बटे एफ सी। यहां तक कोई डाउट? क्लियर है? सब कुछ चकाचक चल रहा है। दोनों तरफ प्लस वन करेंगे, दोनों तरफ एक जोड़ने पर क्या लिखेंगे? दोनों तरफ एक जोड़ने पर, आ जाओ जोड़ देते हैं एक, ए ई बटे ई सी प्लस वन बराबर ए एफ बटे एफ सी प्लस वन। कोई डाउट नहीं? बढ़िया। अब ये एलसीएम लेंगे, ई सी जाके एक में गुणा होगा, ई सी बन जाएगा। कैसे? देखो कैसे, ए ई धन ई सी यहां ऊपर चला जाएगा, ए ई धन ई सी बटे ई सी, ऐसे ही इधर भी बताओ, एफ सी यहां ऊपर चला जाएगा, ए एफ धन एफ सी बटे एफ सी। ठीक, बताना मुझे ए ई और ई सी को जोड़ने पे क्या मिलेगा। ये रहा ए ई और ये रहा ई सी, या इन दोनों को मिला के मैं ए सी लिख सकता हूं क्या? इतना ए ई है, इतना ई सी है, जब दोनों को मिला गया तो पूरा मिल गया ए सी, मतलब यहां पर लिख दिया ए सी, ए ई धन ई सी की जगह पर ए सी लिख दिया। ऐसे ही मुझे बताना ए एफ धन एफ सी, मतलब यहां से यहां तक ए एफ है, यहां से यहां तक एफ सी है, इन दोनों को मिला के क्या मैं ए सी लिख सकता हूं क्या? यहां ए सी से ए सी उड़ा देंगे और बच जाएगा क्या? ई सी बराबर एफ सी। ई सी बराबर एफ सी कब, कब पॉसिबल, कब है, कब संभव है कि ये ई सी और ये एफ सी दोनों बराबर हो जाएं? दोनों रेखाएं संपाती हैं, बराबर हैं, मतलब कि बिंदु एफ को बिंदु ई पर आना पड़ेगा, है ना। ई सी और एफ सी संपाती हैं, अतः बिंदु ई तथा एफ एक ही बिंदु को निरूपित करते हैं, एक ही बिंदु को निरूपित करते हैं, निरूपित करते हैं। मतलब सिद्ध कर दिया ना कि ई और एफ दोनों एक ही जगह आना चाहिए, और जब एक ही जगह आना चाहिए तो हमें पहले पता था रचना से कि डी एफ पैरेलल होगा बी सी के रचना द्वारा, ये हमने किया था ना। तो क्या मैं एफ की जगह ई लिख सकता हूं क्या? बिल्कुल लिख सकते हैं सर, दोनों एक ही बिंदु तो हैं, लिख तो दिया ऊपर। तो डी ई भी पैरेलल हो जाएगा बी सी के, हो गया प्रूफ, इति सिद्धम। आया मजा? हेंस प्रूफ्ड भी लिख दूं क्या? मन तो कर रहा है, लिख दो जब मन कर रहा है। ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही करके आना एग्जाम में, एकदम चकाचक नंबर आने चाहिए। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे। तो इस प्रकार से हमने देखा, क्या मजा आ गया, ये समझ लिए पूरा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब बढ़ते हैं हम कहां पर, प्रमेय संख्या 6.1 और 6.2 बहुत ही बेहतरीन तरीके से बताया हूं दोस्त, हर एक स्टूडेंट इस पे प्रैक्टिस करेगा, समझ में नो डाउट आ गया होगा आपको, मुझे भी पता है कि सबको समझ में आ चुका है, लेकिन जैसे ही करने बैठेंगे नहीं हो पाएगा पहली बार में आपसे, करके देख लेना, है ना। दो बार तीन बार प्रैक्टिस करेंगे तो दूसरी बार या तीसरी बार चौथी बार आपसे जरूर बनने लगेगा, और एक बार बनने लग गया खुद से जब, उसके बाद नहीं भूल पाओगे, है ना। तो जब तक खुद से नहीं बना लेते हैं तब तक इसकी प्रैक्टिस, दोनों ही थ्योरम की, दोनों ही प्रमेयों की प्रैक्टिस आपको करते रहना है। ठीक है, आगे बढ़े, अब उदाहरण देखते हैं। उदाहरण संख्या एक, यदि कोई रेखा एक त्रिभुज एबीसी की भुजाओं एबी और एसी को क्रमशः डी और ई पर प्रतिच्छेद करे तथा भुजा बीसी के समांतर हो। बोल रहा है कि ये डीई एबी और एसी को प्रतिच्छेद कर रहा है और बीसी के समांतर है, वही तो थ्योरम है प्रमेय 6.1। प्रमेय 6.1 मिल गया आपको, मतलब क्या लिख सकते हो, अगर ये इसके समांतर है लिख सकते हैं हम एडी बटे डी बी बराबर ए ई बटे ई सी, जो आज सबसे पहले प्रूव किया है। तो सिद्ध कीजिए एडी बटे ए बी। अच्छा, हमें पता क्या था थेल्स थ्योरम से कि एडी बटे डी बी, और ये भाई साहब क्या सिद्ध करवा रहे हैं, एडी बटे पूरा ए बी, एडी बटे पूरा ए बी। समझ रहे हैं बात को, चालाकी कर रहा है, लेकिन हम भी चालाक हैं, कुछ नहीं कर पाएगा ये चालाकी करके। क्या इतनी बात समझ गए कि क्या हमें पता है, क्या हमें सिद्ध करना है? आओ करके देखते हैं, आओ करके देखते हैं। यहां पर लिखेंगे प्रमेय 6.1 से, पहले पूरा बात लिखोगे, सीधे प्रमेय 6.1 से लिखने से काम नहीं चलेगा। लिखेंगे त्रिभुज एबीसी में डीई जो है वो समांतर है बीसी के, और ये बात दोस्त हमें दिया है, ये तो दिया है। डीई समांतर, DE is parallel to BC, ये हमें पता है, ठीक है। अब जब ऐसा हो रहा है तो हम लिखेंगे थेल्स थ्योरम द्वारा या प्रमेय संख्या 6.1 द्वारा। क्या एग्जाम में आप पूरी प्रमेय लिखेंगे, है ना, प्रमेय 6.1 नहीं लिखेंगे, या तो पूरा वही लिखेंगे जो उसका नाम था, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। क्या था, आधारभूत समानुपातिका जो भी था, हिंदी में मुझे पता नहीं है, basic proportionality theorem, BPT theorem, है ना, वो जो भी है बहुत बड़ा नाम है, थेल्स थ्योरम, तो वो पूरा लिखेंगे आप। प्रमेय संख्या 6.1 द्वारा हम क्या लिख सकते हैं, एडी बटे डीबी, जो अभी हम सीख कर आए हैं दोस्त, जो सबसे पहले प्रूव करके आए हो, बराबर ए ई बटे ई सी, ए ई बटे ई सी। यहां तक कोई दिक्कत वाली बात है क्या? नहीं है, नहीं है, बिल्कुल बढ़िया, ठीक है। ये देखो ऊपर वाला तो चकाचक है, ऊपर तो सर कोई दिक्कत ही नहीं है, एडी था, एडी है और एडी रहेगा, है ना। यहां भी एई था, एई है और एई रहेगा। नीचे गड़बड़ है, जहां भी ग-, अच्छा नीचे आप कुछ नहीं बिगाड़ सकते हो, आप बिगाड़ कहां सकते हो, ऊपर, और बिगाड़ना कहां है, नीचे। ये तो गलत बात हो गई, मेरी बात समझ पा रहे हैं, मजाक की बात नहीं कर रहा हूं। नीचे नहीं बिगाड़ सकते हो कुछ, ऊपर बिगाड़ना पड़ेगा। तो हम एक काम करते हैं ना, हम ऊपर ही बिगाड़ेंगे, लेकिन जिसको नहीं बिगाड़ना उसको नीचे ले आते हैं, ऐसा तो कर सकते हैं ना। इसको नहीं बिगाड़ना है, एडी को नहीं बिगाड़ना है, एडी को नहीं बिगाड़ना है, तो एडी को नीचे ले आओ, क्योंकि नीचे वाले को कुछ नहीं बिगाड़ सकते, है ना, ऊपर वाले को बिगाड़ सकते हैं, तो एडी को हम नीचे ले आएंगे व्युत्क्रम करने पर। छोटी छोटी जो बातें मैं बोलता हूं ना कि ये ऊपर बिगाड़ सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। घुमा के क्वेश्चन आ जाएगा। अगर आपने सोच लिया कि सर ने बोला था कि नीचे बिगाड़ ही नहीं सकते हो और नीचे ही बिगाड़ना है, नीचे ही बिगाड़ना है, है ना, देखो यही तो बिगाड़ना है, एडी तो हमें चाहिए भाई, बिगाड़ना कहाँ है, यहाँ पर। अब नीचे तो आप बिगाड़ ही नहीं सकते हो, तो क्या करना होता है ऐसे केस में, व्युत्क्रम करना होता है। उल्टा कर दो इसको, पलट दो, डीबी बटे एडी बराबर ईसी बटे एई।
ठीक, पलट दिया, मजा आया पलट के? हाँ, उल्टा पुल्टा करने में मजा आता ही है। दोनों तरफ एक जोड़ दो। सर क्या क्या जादू बता रहे हो, ऐसे मुझे कैसे पता चलेगा एक जोड़ दो? प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपको, है ना। अब मुझे कैसे पता चला दोनों तरफ एक जोड़ दो? सर आप रट के आए हो। नहीं, रट के नहीं आया हूँ, मुझे पता है जब मैं एक जोड़ूंगा तो ये ऊपर बन जाएगा डीबी धन एडी, और डीबी धन एडी करने पे हमें पूरा मिल जाएगा एबी। आ रही बात समझ में? वही करने पे पता चलेगा, प्रैक्टिस करेंगे तो आपको चीजें समझ में ज्यादा आएंगी। दोनों तरफ एक जोड़ने पर, दोनों तरफ एक जोड़ने पर, जोड़ दो भाई एक दोनों तरफ, पलट दिया था ना, हाँ पलट दिया, अब एक जोड़ दो, डीबी बटे एडी धन एक बराबर ईसी बटे एई, ईसी बटे एई धन एक। अब देखो एक जोड़ने का फायदा क्या हुआ, मुझे माइंड में आ गया था कि ये एडी यहां ऊपर जाएगा ही जाएगा एलसीएम लेने के बाद, तो बनेगा डीबी धन एडी, और ध्यान से देखना डीबी धन एडी मिलके क्या बन गया, एबी, जो आपको चाहिए था, एबी तो चाहिए था यहाँ, तो एलसीएम जब लेंगे तो ये एडी यहाँ चला जाएगा, बटे में सबके आ जाएगा एडी, और ऐसे ही यहाँ पर एई ऊपर चला जाएगा और सबके बटे में आ जाएगा एई। इन दोनों को जोड़ना ए बी आ जाएगा। जोड़ने का एक शॉर्ट ट्रिक बताऊं, दोनों के पास जो कॉमन है उसको उड़ा दो, डी और डी को उड़ा दो, क्या मिला ए बी, है ना। तो इसको हमेशा शॉर्ट ट्रिक नहीं लगाना है, शॉर्ट ट्रिक लगाओ लेकिन उसको वेरीफाई भी करेंगे कि क्या डीबी और एडी मिलके, क्या डीबी और एडी मिलकर ए बी बना रहे हैं, बिल्कुल बना रहे हैं। या ऐसे भी देख सकते हो, दोनों में डी आ रहा है, उड़ा दो, मिल गया ए बी, नीचे मिल गया ए डी। यहां का बताना, दोनों में ई आ रहा है, उड़ा दो, मिल गया ए सी। वेरीफाई भी करना है दोस्त, ई सी ये रहा ई सी धन ए ई, ये रहा ए ई, ए ई और ई सी को मिला के मिल गया ए सी बटे ए ई। क्या यही प्रूफ करना था? हो गया प्रूफ। अरे नहीं, ये नहीं प्रूफ करना था, ये ऊपर सर प्रूफ तो हो गया, उल्टा सुल्टा हो गया, जो नीचे चाहिए था ऊपर पहुंच गया, जो ऊपर चाहिए था नीचे, कैसे करें? अरे फिर से व्युत्क्रम कर दो ना, व्युत्क्रम करने पर, व्युत्क्रम करने पर उलट दो फिर से, एडी बटे ए बी, एडी बटे ए बी, इधर उलटने पे ए ई बटे ए सी, बहुत बार एग्जाम में आ रखा है, बोर्ड में भी आ रखा है, हल्के मत लेना इसको, हल्के में मत लेना। ए ई बटे ए सी, जाके देखना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा के, पिछले सालों के, खतरनाक क्वेश्चन है ये, बस उदाहरण संख्या एक है, देखने में हल्का है ये, काम भारी भारी करता है। एक बार स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद इसकी और तारीफें करेंगे, है ना। ले लिया स्क्रीनशॉट, बढ़े अगले एग्जाम्पल की तरफ। तो बात करते हैं अब उदाहरण संख्या दो की, देखते हैं उसमें क्या है। इसमें दिया है ए बी सी डी एक समलंब है, है ना, ये समलंब है, ट्रेपेजियम जिसको हम बोलते हैं, है ना। ए बी सी डी क्या है, एक समलंब है जिसमें ए बी पैरेलल है, समांतर है सी डी के, ए बी समांतर है सी डी के, ठीक है। असमांतर भुजाओं मतलब ए डी और बी सी क्रमशः ई और एफ इस प्रकार स्थित हैं कि ई एफ ए बी के समांतर है, ठीक है। तो ये प्रूव करना है, जो भी प्रूव करना है छोड़ो, कर देंगे प्रूव, उसमें क्या है। पहले समझते हैं क्या बोल रहा है। क्या नाम है इसका ट्रेपेजियम का, समलंब। ये एक समलंब है, ठीक है, समलंब है ये। समलंब में खास बात क्या होती है कि एक पेयर जो होता है भुजाओं का वो आप आमने सामने वाला समांतर होता है, केवल एक पेयर। तो ये वाला पेयर समांतर है। तो यहां दिया हुआ है कि ए बी जो है वो सी डी के समांतर है। ए बी क्या है दोस्त, सी डी के समांतर है। इतनी बात समझ में आ, आ गई। तो इन दोनों को समांतर कर दिया हमने, ए डी और सी डी को, ठीक है। मैंने क्या बताया कि समलंब में एक पेयर समांतर होगा, होगा और एक पेयर समांतर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। यहां पर आपको सिद्ध ये करना है ए ई बटे ई डी बराबर बी एफ बटे एफ सी। क्लियर है ये। अब यहां पर हमें एक रचना करनी पड़ेगी, एक कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। क्या करेंगे हम, ए को सी से मिला देंगे। सर ऐसा क्यों करना पड़ा दोस्त, ऐसा इसलिए करना पड़ा क्योंकि हमें समलंब के बारे में तो इस चैप्टर में पढ़ाया नहीं गया है। अभी आपने जो दो प्रमेय पढ़ी हैं, मुझे बताइए किस फिगर के लिए था, किस आकृति के लिए था, त्रिभुज के लिए था। तो हमारे पास त्रिभुज का होना बहुत ज्यादा जरूरी है और ए को सी से मिलाने पे आपके पास दो त्रिभुज आ जाएंगे। कौन कौन से, ए सी डी, ए सी डी आ जाएगा और, और क्या, एक त्रिभुज ये वाला दिख रहा होगा आपको ए बी सी, दोनों त्रिभुज दिख गए, बस काम हो चुका है। अब मेरी बात ध्यान से सुने, यहां पर ए बी और सी डी समांतर हैं, ए बी और सी डी समांतर हैं और आगे आपको दिया हुआ है कि ई एफ जो है वो ए बी के समांतर है। ध्यान से देखें, यहां पर दिया है, क्या दिया है जल्दी बताएं। दिया है दोस्त कि ए बी सी डी एक समलंब है, ए बी सी डी एक समलंब है ठीक है, लिख दिया समलंब, कोई दिक्कत वाली बात। और इसमें क्या है, A B parallel to C D है। और क्या दिया है यहां पर देखो, ई एफ जो है वो ए बी के समांतर है, मतलब ई एफ जो है वो समांतर है ए बी के। आ रही है बात समझ में? इतनी बातें हमें पता है। प्रूफ क्या करना है, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है भाई, जल्दी देख के बताएं। A E upon E D equal to B F upon F C, ये सिद्ध करना है आपको। आपने रचना की है ज्वाइन ए सी, रचना क्या किया है, ए सी को मिलाओ, ए सी को मिलाया। क्लियर है ये बात, ए सी को मिला दिया, ठीक है। अब क्या करना है, पहले हम बात करेंगे कि उपपत यहां पे सिद्ध करते हैं, यहां से स्टार्ट हुआ अपना सिद्ध। पहले हम बात करते हैं कि ए बी जो है वो पैरेलल है सी डी के, क्यों दिया है, और सी डी ए बी जो है पैरेलल है ई एफ के, ये भी दिया हुआ है। ये दोनों बातें तो आपको पता है ना, ये भी दिया है और ये भी दिया है। ध्यान से यहां देखेंगे, पहले बोल रहा है कि ये जो ए बी है वो सी डी के पैरेलल है, समांतर है, और ये जो ए बी है वो ई एफ के भी पैरेलल है। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि जो ई एफ होगा वो सी डी के भी पैरेलल होगा? कैसे, फिर से सुनो, ये वाला इसके पैरेलल है, ये वाला देखो ये गायब ही हो गया। हम्म, मैं बता रहा था आपको, ये वाला जो साइड है ए बी वो सी डी के समांतर है, ये जो ए बी है वो ई एफ के भी समांतर है, मतलब ये तीनों ही आपस में क्या हो जाएंगे, समांतर हो जाएंगे। ठीक है, तो मैं लिख सकता हूं इसलिए जो अपना ई एफ होगा वो किसके समांतर हो जाएगा, मतलब ये वाला ई एफ जो होगा वो सी डी के भी समांतर हो जाएगा, मतलब ये तीनों ही आपस में समांतर हो जाएंगे। ये बात तो क्लियर है। अब मैं अगर इस पॉइंट को जहां पर ई एफ और ए सी एक दूसरे को काट रहे हैं, इस पॉइंट को मैंने बोल दिया क्या, ओ, तो क्या अगर ये पूरा का पूरा ई एफ सी डी के समांतर है तो उसका पार्ट भी क्या हो जाएगा, सी डी के समांतर हो जाएगा। मतलब मैं लिख सकता हूं यहां पर जो ई ओ होगा वो भी किसके समांतर हो जाएगा, सी डी के समांतर हो जाएगा। Parts of parallel lines are also parallel to each other. आ रही बात समझ में? मतलब समांतर रेखा का कोई भाग भी क्या होगा, उसके समांतर होगा।
क्लियर है यहां तक? यहां तक कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे बढ़ें। अब ध्यान से देखें, लिखेंगे त्रिभुज ए डी सी में, ए डी सी में ए डी सी बिल्कुल आपको दिखना चाहिए, जो ग्रीन वाला त्रिभुज मैंने बनाया है। और ए डी सी में आपको दिखना चाहिए कि यहां से लेके यहां तक ये वाला जो पोर्शन है वो इसके समांतर है। क्या थेल्स थ्योरम में ऐसा कुछ पढ़ा था? क्या प्रमेय संख्या एक में ऐसा कुछ पढ़ा था कि ये दोनों जब समांतर होंगी तो क्या लिख सकते हैं? हम लिख सकते हैं इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना, मतलब ए ई बटे ई डी बराबर ए ओ बटे ओ सी, यही लिख देंगे। प्रमेय पहले यहां पर बता दो कौन किसके समांतर है। यहां पर ई ओ समांतर है सी डी के, अतः प्रमेय 6.1 के अनुसार क्या लिख सकते हैं हम? के अनुसार क्या लिख सकते हैं दोस्त? ए ई अपॉन ई डी बराबर ए ओ अपॉन ओ सी। समीकरण संख्या एक। जो काम अभी किया है वही काम उधर वाले त्रिभुज में कर दो। कहने का मतलब यह है कि जो काम आपने ए डी सी में किया है आपको वही काम करना पड़ेगा कहां पर? ए बी सी में। और यहां ध्यान देना, यहां पर ओ एफ पैरेलल हो जाएगा किसके? ए बी के। ओ एफ पैरेलल हो जाएगा ए बी के। तो यहां पर लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में क्या हो जाएगा? त्रिभुज ए बी सी में ओ एफ समांतर होगा ए बी के। अब यहां पर ये वाली भुजा और ये वाली भुजा समांतर हैं, तो हम क्या लिख सकते हैं? देखो, या तो नीचे से स्टार्ट करोगे या तो ऊपर से। जैसे यहां पर ऊपर से स्टार्ट किया था ए ए ए ई बटे ई डी, ए ओ बटे ओ सी। अब ये जो त्रिभुज आपको उल्टा बनाया हुआ दिख रहा है, यहां पर अगर ऊपर से स्टार्ट करेंगे तो लिखेंगे ए ओ बटे ओ सी, ए ओ बटे ओ सी। कहां से स्टार्ट किया था? यहां से, तो यहां भी इधर से स्टार्ट होगा बी एफ बटे एफ सी, बी एफ बटे एफ सी। इसको बना दिया हमने समीकरण संख्या दो। ध्यान से समीकरण एक और दो को अगर आप देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि इनका एक साइड बराबर है, और जब दोस्त एक साइड बराबर होंगी तो दूसरी साइड भी क्या होंगी? आपस में बराबर होंगी। मतलब कि हम लिख सकते हैं समीकरण एक तथा दो से, समीकरण एक तथा दो से क्या ए ई बटे ई डी बराबर होगा किसके, बी एफ बटे एफ सी के। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यही प्रूव करना था क्या? हाँ बिल्कुल यही प्रूव करना था और ये प्रूव हो चुका है। क्लियर है बातें, बहुत आसान है, बस रचना क्या करनी है ये आपको हमेशा ध्यान में रखना पड़ेगा और कौन-कौन सा त्रिभुज लेना है, कब कब लेना है, प्रैक्टिस करते रहेंगे, अपने आप आइडिया लग जाएगा। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इसका। और अब हम बढ़ेंगे अपने उदाहरण संख्या तीन की तरफ। आइए देखते हैं उदाहरण संख्या तीन में क्या है। तो ये रहा अपना उदाहरण संख्या तीन। आकृति में P S upon S Q बराबर P T upon T R है तथा ये वाला कोण इस कोण के बराबर है। बोल रहा है इतना अपॉन इतना बराबर इतना अपॉन इतना है, तो प्रमेय 6.2 को यूज कर सकते हैं क्या? यहां पर इनका रेशियो, इनका अनुपात बराबर दिया है और जब अनुपात बराबर देता है तो हम बता सकते हैं कि ये दोनों आपस में समांतर होंगे। जब ये समांतर देता था तो प्रमेय 6.1 के अनुसार हमने बोला था कि इनका अनुपात आपस में बराबर होगा। अब इस क्वेश्चन में क्या हुआ है, अनुपात बराबर दे दिया। अब दोस्त जब अनुपात बराबर दे देता है तो हम क्या रिजल्ट बनाएंगे, हम क्या सोच सोच के लिखेंगे कि भाई जब अनुपात बराबर है तो ये दोनों भुजाएं क्या होंगी, समांतर होंगी। तो वो लिख सकते हैं दिया है, दिया है, क्या दिया है भाई, P S upon S Q बराबर P T upon T R. ये दिया है आपको कि इतना बटे इतना बराबर इतना बटे इतना, तो हम लिख सकते हैं प्रमेय 6.2 के अनुसार जो विलोम था, विलोम वाला प्रमेय कराया था ना, जो उसका उल्टा था पहले वाले का, वही है। तो हम लिख सकते हैं कि यहां पर जो एस टी भुजा है वो समांतर होगी किसके, क्यू आर के। एस टी भुजा किसके समांतर होगी दोस्त, ये समांतर का चिन्ह है, दो डंडा। एस टी भुजा क्यू आर के समांतर होगी। अब यहां पर जब ये दोनों भुजाएं आपकी समांतर हैं और ये एक ट्रांसवर्सल लाइन आपको दिख रही है, तिर्यक रेखा, तो आपने समांतर रेखाओं में पढ़ा होगा कि ये वाला जो कोण आपको दिख रहा है ना, ये वाला जो कोण आपको दिख रहा है वो इस कोण के बराबर होता है। कैसे? करस्पॉन्डिंग एंगल, संगत कोण, बिल्कुल सही बात है। तो एंगल एस बराबर एंगल क्यू, कैसे, कैसे लिखेंगे? एंगल एस बराबर एंगल क्यू, यहां पे लिख देंगे संगत कोण, या इंग्लिश में बोलते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल, संगत कोण। क्लियर हुई मेरी बात? यहां तक की बात क्लियर है कि ये वाला कोण इस कोण के बराबर होगा, ठीक है। हमें पहले से ही दिया है कि S जो है R के भी बराबर है, तो हम लिखेंगे दोस्त एंगल S बराबर एंगल R। क्यों दिया है, क्यों लिखेंगे? क्योंकि ये दिया हुआ है हमें। अब इसको अगर मैं समीकरण एक और इसको अगर मैं समीकरण दो बोलूं, इनका एक साइड अगर आपस में बराबर होगा तो दूसरा साइड अपने आप बराबर हो जाएगा। तो लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से क्या एंगल Q बराबर एंगल R। Angle Q कहां पर है? ये वाला। हमने क्या सिद्ध कर दिया कि एंगल Q जो है वो एंगल R के बराबर है। यहां तक बातें क्लियर हैं? एंगल Q जो है दोस्त एंगल R के बराबर है। अब इस लाइन को भूल जाना, ST को भूल जाओ। अगर ST को भूल गए तो ये त्रिभुज में अगर दोबारा बनाता हूं तो आपको कुछ इस प्रकार से दिख रहा होगा, और इसमें हमने प्रूव कर दिया एंगल Q angle R के बराबर है। तो सम्मुख भुजाओं के कोण, सम्मुख ये जो कोण है इनकी सम्मुख भुजाएं आपस में क्या होती हैं? समान कोण। ये दोनों समान कोण हैं, इनकी सम्मुख भुजाएं भी आपस में क्या होंगी दोस्त? समान होंगी। आ रही बात समझ में? तो एंगल Q बराबर एंगल R हो गया, तो एंगल Q के सामने जो भुजा आपको दिख रही है वो है PR, और एंगल R के सामने जो आपको भुजा दिख रही है वो है PQ। तो इसका रीजन क्या लिखेंगे? समान कोणों की सम्मुख भुजाएं, समान कोणों की सम्मुख भुजाएं। अब बताओ कोई दिक्कत है तो। और जब आपने ये क्लियर कर दिया कि ये दोनों भुजाएं बराबर हैं, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि PQR एक समद्विबाहु त्रिभुज होगा? क्या PQR, इसलिए इसलिए PQR त्रिभुज PQR एक क्या होगा? जल्दी बताएंगे। आइसोसेलेस triangle, समद्विबाहु, समद्विबाहु त्रिभुज है, है ना। त्रिभुज के नाम भी ऐसे हैं राक्षसों के नाम की तरह, समद्विबाहु, है ना। ऐसा लगता है कि बहुत बड़े बड़े बाहु वाला है, समद्विबाहु, विषमबाहु, समबाहु। <laughs> आ रही बात समझ में? कोई दिक्कत वाली बात यहां तक क्लियर है? आसान है, स्क्रीनशॉट लेना इसका जल्दी से। तो इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं अपने प्रश्नावली में भी और अपने एग्जाम में भी, है ना। तो टेंशन नहीं लेने का है, बिल्कुल आसान लगेगा। अभी तक हमने बस दो प्रमेय पढ़ी हैं दोस्त, प्रमेय 6.1 और प्रमेय 6.2 और प्रश्नावली। प्रश्नावली तो अभी पढ़ेंगे, खैर उदाहरण है ना, उदाहरण 1 से 3। अगर ये चीजें आपको समझ में आ गई ना, मतलब ये समझ लो आप कि 50% चीजें आपको समझ में आ चुकी हैं इस चैप्टर की। तो ये चीजें अगर आपको क्लियर हैं तो 50% चीजें आप समझ चुके हो, बस जरूरत है प्रैक्टिस की और बाकी की चीजें समझने की। बाकी की बहुत आसान चीजें हैं, बस यही है दिक्कत, जो भी दिक्कत है, है ना। और prashnavali 6.2 अगर आपने ढंग से कर लिया फिर मजे ही मजे हैं, है ना, फिर मजे ही मजे हैं दोस्त।
तो आज की क्लास आई होप कि आपको बहुत बढ़िया से समझ में आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने प्यारे से बेहतरीन कमेंट्स करना बिल्कुल नहीं भूलना है। एक छोटी सी बात और आज की क्लास समाप्त। जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन और ये हमारे टॉप कोर्सेज हैं जो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में उपलब्ध हैं। यहाँ पर cbse बोर्ड के साथ साथ हम स्टेट बोर्ड्स भी कवर कराते हैं, जिसमें Delhi board, bihar board, UP board, mp board और राजस्थान बोर्ड है। और इसके साथ ही साथ दोस्त आप वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की भी क्लासेस देख सकते हैं। आप हमें अदर सोशल मीडिया नेटवर्क्स पे फॉलो कर सकते हैं और बेहतरीन काम करना तो भूलना ही नहीं है। आपके लिए डिजाइन किया गया है बेहतरीन ई नोट्स और ई बुक्स, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो उसको ग्रैब करना बिल्कुल नहीं भूलना है। मिलते हैं अगली क्लास में, अपना ध्यान रखेंगे आप, मैथ्स की प्रैक्टिस जबरदस्त चलती रहनी चाहिए। Thank you so much.